हेलो दोस्तो मैं हूँ रिशी केश और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स कॉप और आज इस फुडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ MLC 2024 के मुकाबले की जो की खेला जाएगा San Francisco Unicorns vs Seattle Orchestra के बीच में Dallas के Grand Prairie Stadium के अंदर 21 जुलाई को सुभा के 6 बजे से और इस मुकाबले का लाइव टेलिकास्ट होने वाला है जीओ सिनमा के उपर अगर मैं आपसे बात करता हूँ पिछल रिपोर्ट के बारे में तो पिस धीरे धीरे काफी स्लो हो चुके Dallas की तो मैं उमीद करता हूँ जो भी टीम टॉस जीतेगी ना पहले बल्ले बाजी करना चाहेगी सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूँ San Francisco Unicorns के बारे में जिन्होंने पिछला मुकाबला जीत कर इस साल की प्लेओफस के लिए क्वालिफाई कर लिया है अब देखो obviously इस टीम के अंदर Matthew Short है आपके पास Finn Allen है आपके पास Jake Fraser McGuck है ये लोग तो हर मुकाबले के अंदर अच्छी बल्ले बाजी करते हैं पर जिस तरह से पिछले मुकाबले में कप्तान Corey Anderson ने बल्ले बाजी करी उनको देखकर मुझे काफी मजा आया मुझे सालों पहले के याद आगई जब Corey Anderson बड़े-बड़े छक्के मारा करते थे तो मेरे सबसे ये इस टीम के लिए काफी शांदार बात है और ये मुझे बहुत स्ट्रॉंग मनाती है इस टीम के लिए कि अब ये आने वाले मुकाबलों में और अच्छा करेगी इवन गेंदबाजी के बारे में अगर मैं बात करता हूँ तो हारी स्रॉफ इस टीम के लिए विकेट निकाल रहे है पैट कमिंस विकेट निकाल रहे है इस टीम के लिए लेम पलंकेट इस टीम के अंदर है तो सारे के सारे जो प्लेयर्स है ना, वो हैं विकिट टेकर्स, तो इस टीम के बल्ले बाजी बे अच्छी है, गेंद बाजी बे अच्छी है, पिछले मुकाबली के अंदर एंडरेसन भी फॉर्म में आ गए, तो एक और अच्छा मुकाबला इनके पास जीतने का, और प्लेयोफ से पहले मुमेंटम बनाने का, अब मैं आपसे बात करता हूँ सियाटल और कैस के बारे में, तो सियाटल की टीम ने अपना पास में से केवल एक ही मुकाबला जीता है, और अब इनके लिए क्वालिफाई करना बहुत मुश्किल होगा प्लेयोफ के लिए, आप इस टीम को उठा कर देखो, जिस टीम के बल्ले बाजी में हेंडरिक क्लासेन है, राइन रिकल्टन है, कुईंटन डिकॉक है, कई बार मुझे समझ नहीं आते कि इस टीम ने तरह स्ट्रगल क्यों किया, और राउंडर्स में हरमीट सिंग आपके पास, इमाद वसीम आपके पास, माइकल व्रेसोल आपके पास, पर इस टीम ने बता दिया कि चाहे प्लेयर्स कितने भी अच्छे हों, अगर वो पिछ पर अच्छा नहीं करेंगे ना, तो वो किसी काम के नहीं, पिछले मुकाबले में टीम ने गिनबाजी के अंदर कुछ नए प्लेयर्स को ट्राई किया, लूंगे एंगीडी टीम के अंदर आए, कीमो पॉल टीम में आए, अब आप कॉलिटी देखो, लूंगे एंगीडी है, कीमो पॉल है, केमरून गैनोन ने अच्छी गिनबाजी करी है, इतने सारे बड़े प्लेयर्स होने के बाउजूदी जो सियेटल की टीम है, अच्छा करनी पाई इस साल के टॉनामेंट के अंदर, फिर भी अभी कुछ मुकाबले बचें, क्या पता चमतकार हो जाए, पर अगर चमतकार होना है, तो हेंडरिक लासें, कुइंटन डीकॉक और रायन रिकल्टन, यह जो इस टीम के तीन बल्ले बाज है न, उनको अच्छा करना पड़ेगा, गेंद बाज है, फिर भी डिसेंट है इस टीम की, पर अगर यह तीन बल्ले बाज चल गए, तो सेटली टीम कमाल कर सकती है, आप मुझे कमेंट करके बताओ, कि इस मुकाबल में कौन सी टीम मुझे जीत मिलेगी, वो टीम होगी सेटल या फिर वो टीम होगी सैन फ्रांसिसको, अब बताओं मुझे कमेंट करके, और इस मुकाबली की फेंटैसिटीम आने वाली एक भी स्टीन क्यूब पर, तो वैसे तो काफ़ी इंपॉर्टन मुकाबला यह सेटल की टीम के लिए, पर मुझे लगता है सैन फ्रांसिसको एक बहुत भी स्ट्रांग टीम है, और उन्हीं को जीत मिलेगे इस मुकाबले में, उमीद करता हो वडिया आपको अच्छी लगी होगी, लगी तो लाक कीजेगा, सबस्क्राइब बीजिया चैनल को इस तरह वडियोज देहने के लिए, मुलाकात होगी अपसकली वडियो के अंदर, और याद रखिएगा, स्पोर्ट्स नहीं तो कुछ नहीं,